रूस यूक्रेन जंग के बीच शेयर बाजार में हाहाकार मचा हुआ है। बाजार गिरावट के रोज नए रिकॉर्ड कायम कर रहा है, लेकिन इस बीच सोने और चांदी की चमक बढ़ गई है। सोने और चांदी की कीमतों में तेजी देखी जा रही है। एम सी एक्स पर दस ग्राम सोने का भाव बारह सौ रुपये से ज्यादा बढ़कर तिरपन हजार पांच सौ के पार पहुंच गया है। इस साल जनवरी से अब तक सोने का भाव करीब पांच हजार से ज्यादा बढ़ चुका है। तीन जनवरी को एम सी एक्स पर दस ग्राम सोने का भाव अड़तालीस हजार एक सौ सत्तर रुपये था, जो अब तिरपन हजार सात सौ रुपये पर पहुंच गया है। इंटरनेशनल मार्केट में भी गोल्ड की कीमत दो हजार डॉलर प्रति औंस हो गई है। रूस यूक्रेन जंग और महंगाई के बीच आगे भी सोने की कीमतों में तेज उछाल की उम्मीद की जा सकती है। बाजार के जानकार मानते हैं कि आने वाले दिनों में एम सी एक्स पर सोने की कीमत छप्पन हजार रुपये तक जा सकती है।
कि जिस तरीके से geopolitical tension across the globe देखने को मिली है, वहीं अगर हमने देखा है कि अक्रॉस the globe currency में गिरावट देखने को मिली है और इक्विटी मार्केट के अंदर भी सेल ऑफ आता हुआ दिखाई दिया है, जिसकी वजह से हमने गोल्ड सिल्वर में ते, तेज़ी का रुख बनते हुए दिखाई दिया है। इन्फ्लेशन की वजह से भी हमने देखा है कि गोल्ड के भावों और सिल्वर के भावों में तेज़ी रही है। कहीं ना कहीं देखें तो ये मुख्य कारण है जिसकी वजह से हमने गोल्ड और सिल्वर में तेज़ी का रुख आते हुए देखा है। हमारा मानना है कि आने वाले दिनों में ये जो ट्रेंड बना है ये आगे भी पॉजिटिव रह सकता है। जल्दी ही हम गोल्ड के भावों को दो हज़ार पचास से लेकर इक्कीस सौ डॉलर तक के लेवल को छूते हुए देखेंगे और सिल्वर के भावों में सत्ताईस डॉलर से लेकर तीस डॉलर तक के लेवल आ सकते हैं। अगर हम एम सी एक्स की बात करें तो एम सी एक्स में हमारा मानना है कि चौवन हज़ार से लेकर पचपन हज़ार तक के लेवल एम सी एक्स में गोल्ड के और सिल्वर के करीबन पचहत्तर हज़ार से लेकर अठहत्तर हज़ार तक के लेवल सिल्वर में देखने को मिल सकते हैं।
सोने के साथ साथ चांदी की कीमतों में भी तेजी का रुख है। चांदी में पिछले कुछ दिनों से बुलिश ट्रेंड बरकरार है। एम सी एक्स पर एक किलो चांदी की कीमत अठारह सौ रुपये बढ़कर इकहत्तर हजार रुपये के करीब पहुंच गई है। जनवरी से अब तक चांदी की कीमत में सात हजार पांच सौ रुपये प्रति किलो का उछाल देखने को मिला है। तीन जनवरी को एक किलो चांदी का भाव तिरसठ हजार पांच सौ रुपये था, जो सात मार्च को इकहत्तर हजार रुपये हो गया है। आमतौर पर देखा गया है कि जब भी शेयर बाजार में नुकसान की आशंका होती है और डॉलर की तुलना में दूसरी मुद्रा कमजोर पड़ने की नौबत आती है तो सोने के भाव में उछाल देखने को मिलता है। बाजार अब फिर एक बार वैसा ही माहौल बनाने लगा है। दो हज़ार बीस में कोरोना की पहली लहर में सोना छप्पन हजार के पार निकल गया था। अगस्त दो हज़ार बीस में सोने की कीमत छप्पन हजार दो सौ के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंची थी। उस समय कोरोना महामारी के कारण निवेशकों में डर का माहौल बना हुआ था। कुछ ऐसा ही डर निवेशकों में अब भी देखा जा रहा है। सोने की कीमत में उछाल की इस वक्त चार बड़ी वजह बताई जा रही हैं। पहली, रूस यूक्रेन जंग के बीच ग्लोबल टेंशन का बढ़ना। दूसरी, कच्चे तेल की कीमतों में उछाल से महंगाई बढ़ना, डॉलर के मुकाबले रुपए की कमजोरी और सोने में निवेश मांग का बढ़ना।
दुनिया भर के निवेशक इस वक्त सोने में पैसा लगा रहे हैं। इसकी वजह है कि इक्विटी मार्केट में इस वक्त रिस्क ज्यादा है। ऐसे में सेफ असेट के तौर पर सोने में निवेश मांग में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। वैसे भी सोने को बुरे वक्त का सच्चा साथी माना जाता है। सोने का रिकॉर्ड रहा है कि जब भी बाजार में मंदी का माहौल आया है, सोने ने निवेशकों की अच्छी कमाई कराई है।